सो हाय एवरीवन, यहाँ पर आप लोग साइड में देखिए, हमारे यहाँ पर गूगल एडसेंस अकाउंट में यहाँ पर identity verification के लिए ऑप्शन आ चुका है। जैसा कि आप लोग यहाँ पर देख सकते हो, यहाँ पर रेड कलर का पट्टी में आया हुआ है और उसके बाद यहाँ पर लिखा हुआ है वेरीफाई now, यानी कि यहाँ पर हमारे गूगल एडसेंस अकाउंट में identity verification के लिए ऑप्शन आ चुका है। और मैं आपको बता दूं, ये जो ऑप्शन है आपके वाई टी स्टूडियो में मैक्सिमम टेन डॉलर होने के बाद आता है। तो चलिए मैं आपको अपने वाई टी स्टूडियो में दिखा देता हूं कि हमारे वाई टी स्टूडियो में कितने डॉलर हुए हैं। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो, यहाँ पर हमारे वाई टी स्टूडियो में ग्यारह पॉइंट उनतालीस डॉलर हो चुके हैं और ये ऑप्शन हमें कल ही आ चुका था, हमें मेल भी आ चुका था। तो चलिए अब हम लोग सीखते हैं कि identity verification को किस तरीके से किया जाता है। मैं आपको सब कुछ लाइव दिखाने वाला हूं। तो सबसे पहले यहां पर आपको अपने क्रोम ब्राउज़र में आपको अपने गूगल एडसेंस अकाउंट को ओपन कर लेना है। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो, यहाँ पर वेरीफाई नाउ दिखाई दे रहा है, तो यहाँ पर आपको क्लिक करना है। और दोस्तों आगे बढ़ने से पहले बस मैं आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट करता हूँ कि आप लोग हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि आप लोगों का प्यार और सपोर्ट की ज़रूरत है हमें। तो आप लोग जो है चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो आप जैसे ही यहाँ पर क्लिक करोगे वेरीफाई नाउ पर, तो यहाँ पर कुछ इस तरीके से पेज आपके सामने ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आप लोग देख सकते हो। और यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि वेरीफाई identity verification के लिए आपको चार चीज़ चाहिए होता है। चार में से एक चाहिए होता है आपको। यहाँ पर driving licence, passport, PAN card, voter card, यानी कि वोटर आईडी। तो यहाँ पर चार में से आपके पास एक चीज़ होना चाहिए, जो कि हमारे पास है pan card. तो सिंपली आपको करना क्या है, आपको यहाँ पर दिखाई देगा स्टार्ट वेरिफिकेशन, तो यहाँ पर आपको स्टार्ट वेरिफिकेशन पर क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पर आप लोग देखिए कुछ इस तरीके से आपके सामने पेज ओपन हो जाएगा। और यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि आप लोग ध्यान से देखिएगा इस वीडियो को, एक एक स्टेप को, नहीं तो आपका जो है प्रॉब्लम आएगा और आपके गूगल एडसेंस में जो है पेमेंट नहीं आएगा। जब तक आप इस वेरिफिकेशन को नहीं करोगे ना, तो आपका जो है पेमेंट होल्ड पे रहेगा, आपके गूगल एडसेंस में आएगा नहीं। और यदि आप लोग identity verification को नहीं करोगे तो आपके वीडियो पर ऐड आना बंद हो जाएगा। तो यहाँ पर आपको दो ऑप्शन दिखाई देंगे। पहला है लीगल नेम, तो यहाँ पर आपको क्लिक करना है। और यहाँ पर मैं आपको बता दूँ कि यहाँ पर आपको अपना लीगल नेम डालना है, यानी कि आपको अपना ओरिजिनल नेम डालना है। और यहाँ पर एक बात मैं आपको और बताना चाहता हूँ, यहाँ पर आपको उसका नेम डालना है जिसके नाम से गूगल एडसेंस अकाउंट बना हुआ है। अगर आपके पापा के नाम से गूगल एडसेंस अकाउंट बना है तो आपको अब यहाँ पर अपने पापा का नाम डालना है। मम्मी के नाम से एडसेंस एडसेंस अकाउंट बना है तो आपको मम्मी का नाम यहाँ पर डालना है। यानी कि घुमा फिरा के बात करें तो जिसके नाम से आपका गूगल एडसेंस अकाउंट बना हुआ है, आपको यहाँ पर उसका ओरिजिनल नेम डालना है, जो कि आधार कार्ड बैंक अकाउंट में होता है। तो चलिए यहाँ पर मैं अपना नाम डाल देता हूँ, क्योंकि मैंने अपने नाम से ही गूगल एडसेंस अकाउंट को बनाया हुआ है। तो यहाँ पर मैंने नाम डाल दिया है। उसके बाद यहाँ पर सेकंड वाला है सिलेक्ट आईडी टाइप, यहाँ पर आप लोग देख सकते हो सिलेक्ट आईडी टाइप, तो यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है और यहाँ पर आपको चार में से किसी एक को सिलेक्ट करना है जो कि आपके पास है। तो यहाँ पर pan card है मेरे पास, तो यहाँ पर मैं pan card पर क्लिक करता हूँ। उसके बाद यहाँ पर आप लोग ध्यान से देखिएगा, यहाँ पर आपके सामने दो ऑप्शन फिर से आ जाएंगे। यहाँ पर है पहला फ्रंट ऑफ आईडी, यानी कि यहाँ पर आपको अपने आईडी का फ्रंट पेज यहाँ पर आपको अपलोड करना है। और यहाँ पर सेकंड वाला ऑप्शन है बैक ऑफ आईडी, यानी कि आपको अपने आईडी के पीछे का पार्ट जो है अपलोड करना है यहाँ पर। और यहाँ पर दोस्तों चलिए मैं आपको बता देता हूँ कि आपको किस तरीके से अपने जो है आईडी का फ़ोटो लेना है। तो दोस्तों यहाँ पर आपको इस तरीके से आपको अपने आईडी का जो है फ़ोटो लेना है। ये मेरा pan card है, यहाँ पर मैं आपको क्लियर नहीं दिखाऊंगा। तो यहाँ पर आपको कुछ इस तरीके से आपको फ़ोटो लेना है। और यहाँ पर मैं आपको बता दूँ कि आपको एक प्लेन स्थान पे रख के यहाँ पर आपको फ़ोटो लेना है और चारों जो है कॉर्नर आना चाहिए। यहाँ पर आपको हाथ से पकड़ के, हाथ से पकड़ के नहीं लेना है, आपको पीडीएफ फाइल या फिर जो है अदर फाइल आपको अपलोड नहीं करना है। आपको अपने रियर कैमरा से आपको खींच के अपने खींचना है आपको और प्लेन स्थान पे रख के खींचना है, नहीं तो आपका जो है जो एडसेंस अकाउंट का जो है identity verification है वो कैंसिल हो जाएगा। तो आपको इस बात का जो है ध्यान में रखना है। तो चलिए हम यहाँ पर आईडी अपना रखते हैं। उसके बाद यहाँ पर मैं अपलोड पर क्लिक करता हूँ। उसके बाद यहाँ पर आपको परमिशन दे देना है, आपके क्रोम ब्राउज़र में मांगेगा। उसके बाद यहाँ पर मैंने जो है खींच के रखा हुआ है, तो चलिए यहाँ से मैं अपलोड कर देता हूँ। तो यहाँ पर मैं फ्रंट साइड का अपलोड करता हूँ। उसके बाद यहाँ पर आप लोग देख सकते हो, यहाँ पर हमारा जो डॉक्यूमेंट है वो अपलोड हो रहा है। जैसा कि आप लोग देख सकते हो यहाँ पर जो है हमारे आईडी का फ्रंट साइड अपलोड हो चुका है। अब यहाँ पर हमें अपलोड करना है बैक साइड, तो बैक ऑफ आईडी पर अपलोड पर क्लिक करता हूँ। उसके बाद यहाँ पर मैं फाइल से जाके यहाँ पर मैं अपने आईडी का बैक साइड जो है सिलेक्ट कर लेता हूँ। यहाँ पर मैंने जो है दोनों सिलेक्ट कर लिया है, जैसा कि आप लोग यहाँ पर देख सकते हो। यहाँ पर मैंने फ्रंट साइड और बैक साइड दोनों यहाँ पर सिलेक्ट कर लिया है, यानी कि अपलोड कर दिया है। उसके बाद यहाँ पर आपको दिखाई देगा एक बटन नेक्स्ट का, तो सिंपली यहाँ पर आपको नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। आप जैसे ही नेक्स्ट पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपको अपना जो है एड्रेस डाल देना है। जैसा कि आप लोग यहाँ पर देख सकते हो, यहाँ पर मेरा एड्रेस यहाँ पर ऑटोमेटिक फिल हो चुका है। यहाँ पर ऑटोमेटिक यहाँ पर फिल हो चुका है, क्योंकि यहाँ पर मैंने पहले ही एड्रेस दे रखा है, मैंने उसी पर क्लिक किया, ऑटोमेटिक फिल हो गया है। लेकिन आपको यहाँ पर एक बात का ध्यान रखना है कि आप जिस जगह पर रह रहे हो प्रेजेंट टाइम में, और आप महीने दो महीने उसी जगह पे रहोगे, तो आपको सेम वही एड्रेस आपको डालना है, क्योंकि गूगल एडसेंस का जो पिन होता है वो करंट एड्रेस पे ही जाएगा आपके पास। तो इसलिए आप जहाँ पर रह रहे हो आपको वहाँ का एड्रेस डाल देना है। उसके बाद यहाँ पर आपको दिखाई देगा सबमिट, यहाँ पर नीचे दिखाई देगा आपको सबमिट का बटन। ये जैसा कि यहाँ पर आप लोग देख सकते हो आपको दिखाई दे रहा है सबमिट।
तो सिंपल तो सिंपली आपको यहाँ पर क्या करना है, यहाँ पर आपको सबमिट पर क्लिक कर देना है। आप जैसे ही सबमिट पर क्लिक करोगे यहाँ पर आपको थोड़ा सा वेट करना होगा, उसके बाद आपके सामने एक नया पेज ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पर आप लोग थोड़ा सा वेट कीजिए। तो यहाँ पर आपके सामने कुछ इस तरीके से पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आपको दिखाई देगा वेरिफिकेशन इन प्रोग्रेस और उसके बाद यहाँ पर आपको दिखाई देगा, यहाँ पर आप लोग देख सकते हो thanks for submitting your information, the verification process may take a few days, will send you an email with the result. तो दोस्तों यहाँ पर बता रहा है कि आपका जो है इन प्रोग्रेस में है और इसे जो है कंप्लीट होने में कुछ दिन का समय ले सकता है। यहाँ पर क्लियर नहीं किया गया है कितने दिन का समय लेगा, लेकिन कुछ दिन का समय लेगा और उसके बाद आपको ईमेल भेज देगा कि आपका जो है वेरिफिकेशन कंप्लीट हुआ या फिर रिजेक्ट हो गया, सब कुछ आपके ईमेल पर भेज देगा। उसके बाद यहाँ पर आपको दिखाई देगा गोट इट, यहाँ पर आप लोग देख सकते हो। तो यहाँ पर आपको गोट इट पर क्लिक कर देना है। आप जैसे ही गोट इट पर क्लिक करोगे यहाँ पर आप लोग देख सकते हो your identity verification in progress यहाँ पर लिखा हुआ है, आप लोग देख सकते हो। यहाँ पर your identity in your identity verification in progress, यानी कि यहाँ पर ये एरर अभी कुछ समय बाद ये ऑटोमेटिक हट जाएगा और जो आपका identity verification है वो इन प्रोग्रेस में है और उसके बाद कुछ ही दिनों में आपका जो identity verification है वो कंप्लीट हो जाएगा। मुझे उम्मीद है कि आप लोग सीख गए हैं कि किस तरीके से identity verification को किया जाता है। अगर आपके मन में कोई डाउट है या फिर आप हमसे कुछ पूछना चाहते हैं तो आप वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं या फिर आप हमें Instagram पर मैसेज कर सकते हैं। यूज़र नेम है Bheem Raj जीरो उन्यासी, आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो आज के इस वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। THANKS FOR WATCHING THIS VIDEO. जय हिंद, वंदे मातरम।